सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Ircon इंटरनेशनल शेयर के बारे में। अब इस स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। आज के दिन अगर इस स्टॉक को देखोगे तो यहाँ पे डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिली है और साथ ही साथ जो स्टॉक का क्लोजिंग प्राइस रहा है आज वो रहा है टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी सेवन rupees का। और आज अगर इस स्टॉक को देखोगे तो यहाँ पे आ चुका है अपने सपोर्ट के पास। ये जो प्राइस है टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व रुपीज़ का, ये यहाँ पे इसके लिए सपोर्ट का काम करने वाला है। अब ये प्राइस सपोर्ट कैसे है तो आप देखो तो पहले पिछली बार जब आप देखोगे इसी प्राइस के अराउंड जब ये आया था तो यहीं से कितनी बड़ी रैली देखने को मिली थी। उससे पहले भी अगर आप देखोगे तो इसी एरिया के अराउंड से यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर जाता था। तो काफी ज्यादा चांसेस इसके बनते हैं कि जब ये दोबारा इस प्राइस के अराउंड आएगा तो यहाँ से ये फिर से सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। बट अभी अगर स्टॉक को देखें तो वो है यहाँ पे टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी सेवन rupees के अराउंड। थोड़ा सा और एक्सपेक्ट कर सकते हो यहाँ पे थोड़ा सा हमें और फॉल देखने को मिल सकता है। कौन से लेवल तक? टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व रुपीज़ के लेवल तक। इस एरिया के अराउंड जैसे ही ग्रीन कैंडल्स बनने लगेंगी ना इस टाइप की, आप देखो इस टाइप की कितनी बढ़िया कैंडल बनी थी यहाँ पे, या फिर आपको इस टाइप की कैंडल्स बनती हुई देखने को मिलेंगी ना इसी प्राइस के अराउंड यहाँ पे, तो फिर यहाँ पे आपको स्टॉक सपोर्ट लेता हुआ देखने को मिल सकता है। और जब ऐसा होगा तो उसके बाद फिर हमारे लिए अपसाइड के लिए नियरेस्ट टारगेट क्या देखने को मिलेंगे, वो होगा हमारा सबसे पहला यहाँ पे टू हंड्रेड एंड फिफ्टी नाइन rupees का। ये हमारा पहला टारगेट हो सकता है। बट कंडीशन मैंने आपको बता दी है कि पहले टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व रुपीज़ के अराउंड इसको आने दो या टू ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड तक आने दो, और वहाँ पे देखो कि स्टॉक में ग्रीन कैंडल्स बन रही हैं या फिर नहीं बन रही हैं, क्योंकि अगर आप अभी बाइंग कर लोगे तो ट्रैप हो सकते हो, हो सकता है ये इस लेवल को भी यहाँ पे ब्रेक कर दे। तो इसलिए हमें यहाँ पे क्या है कि ये कंफर्मेशन हो जाएगी जब यहाँ पे ग्रीन कैंडल्स बनेंगी इस एरिया के अराउंड, तो हमें कंफर्मेशन हो जाएगी स्टॉक में अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो 259 हमारे लिए टारगेट होने वाला है पहला। ये ब्रेक होगा तो फिर उसके बाद फिर हमें फर्दर अप मूव देखने को मिलेगा। तो अभी फिलहाल के लिए इसमें यही लेवल्स निकल के आ रहे हैं। स्टॉक में वीकनेस आपको तभी देखने को मिलेगी जब ये 212 रुपीज़ के नीचे निकलेगा और एक क्लोजिंग दे देगा, उसके बाद स्टॉक में फिर यहाँ पे थोड़ी सी वीकनेस बन जाएगी। तो अभी फिलहाल के लिए स्टॉक में यही लेवल्स निकल के आ रहे हैं। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।